काव बर ले थसरे ठेंसन अरे काव बर ले थसरे ठेंसन जब अपस्वर बन केते कर पे धमार ये कैसे होगा से काव बर ले थसरे ठेंस्वर आपरी गडिया काव बर ले थसरे एंसन यह सी महों के बाबाल इन रात पढ़ना है मजावो धामाल काव पर ले थसरे टेंसन अरे काव पर ले थसरे टेंसन जब अप स्वर बन के ते कर पे धामाल यह कैसे होगा से अरे काव पर ले था आप सभी का स्वागत है देखिए यार मैं समझ सकता हूं आज भारत और पाकिस्तान का क्रिकेट मैच है और आप लोग का एक रूपे के इक्छा नहीं हम लोग के वीडियो देखने का लेकिन अब कैसे करोगे बताओ पिएस्सी चीज ही ऐसा है जो क्या करता है बलिदान मांगता है बहुत देर तक मैं सोच रहा था कि क्या किया जाए क्या किया जाए क्या किया जाए गुड आफ्टरनून एवरिवन गुड इवनिंग कहा अभी गुड आफ्टरनून है ठीक है गुड आफ्टरनून जल्दी जल्दी शुरू करूं क्या फटाक से बताओ तुम लोग मेरे को बता दो कि साउंड वाउंड है बढ़िया क्लियर है दिख रहा हूं फिर चालू क करते हैं कोई दिक्कत का बात नहीं है कि बता अफट आफट बता दो कमेंट करके मेंट जल्दी बता दो जल्दी जल्दी कैसे करते हो यार एकदम तुम लोग बताते बताते हैं हो चीक है चलो शुरू करते हैं देखिए तो मोर 36 गड़ मेरा यह जो सीरीज है इसका है 24 चौभीसवा वीडियो लेकर मैं आ चुका हूँ और यह जो वीडियो है ना बेसिकली इसमें हम 36 गड़ का कौन सा जिला देखने वाले हैं तो महासमुन जिला देखने वाले हैं जादा बड़ा डिस्ट्रिक नहीं है छोटा सा है आधे गंटेम खतम कर लेंगे ठीक है अच्छा मैं ऐसी आशा करता हूँ कि अर इतना वीडियो आप लोग मेरा देख चुके हूँ कि पढ़ाने का स्टाइल बिलकुल समझ गए होगे कि सबसे पहले मैं डिस्ट्रिक में प्रशासन पढ़ाऊंगा उसके बाद इतिहास पढ़ाऊंगा उसके बाद जोग्रिफिया भुगोल रहेगा और लास में जनजाती परेटन ट्राइबज आंड टुरिजम शुरुवात अपन करते हैं महासमुन डिस्ट्रिक के माप को देखकर देखिए महासमुन का जो माप है न इस माप को मैंने यहाँ पर लिया है और बेसिकली सबसे पहले इसको लोकेट करते हैं अपन और इसके लोकेशन को देखेंगे इसके अडोसी पडोसियों से ठीक है तो क्या करना अगर इसे मैं ऐसे एक लाइन से भाग दूँ और उपर के भाग को मैं कहूं उत्तर या नौर्थ और नीचे के भाग को कहूं दक्षिन या साउथ तो ध्यान रखना इसके उत्तर नौर्थ की तरफ से आप एक दो और तीन लाइन ले सकते हो तो महा समुन के उत्तर नौर्थ की तरफ से कित्ता ले आईन ले सकते हो तीन अच्छा इसके दक्षिन की बात करोगे ना इसके साउथ की तो आप यहां से कित्ती लाइन लेना दो तो नौर्थ से तीन लेना साउथ से लेना दो लाइन अब पडोशियों के नाम लिखते हैं सा डिस्टिक्ट है सारंगड बिलेगर फिर यहां से लेके यहां तक यह बॉर्डर करता है किस साथ तो उडी सा राज्जी के साथ फिर यह चोटा सा हिस्सा यहां पर जो आप देख रहां étaient यह हमारे राज्य का गरिया बंद जिला है और फाइनली जो बज गया यहां से आता कि यह हमारा कौन सा जिला है तो यह हमारा रायपूर जिला है तो फिर से रिपीट कर देता हूँ क्या किये नौर्थ से तीन लाइन लिए नौर्थ से किते लाइन लिए तीन और साउथ से लि यहां से यहां तक गरियाबंद और फिर यहां से यहां तक कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? राइपुर. तो I hope इस location को तो आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे. अब क्या किया जाए? तो आज आया जाए पहला point, administration, प्रशासन और उसमें भी सबसे पहले मैं बताता संख्या, तहसील, तो ध्यान रखना इस जिले में तहसीलों की संख्या 6. क्या क्या है? सबसे पहले एक तहसील आपको मिलेगा यहां पर, नाम है इसका पिथोरा. क्या नाम है? पिथोरा. अब इसी line में आगे चले जाओगे ना, तो आपको मिलेगा बसना. और उसके बाद मिलने वाला है सराई, उल्टा लिख दी हूँ लग रहा है जी. पहले कर लो क्या? सराई पाली और उसके बाद कर दो क्या? बसना. ठीक है? पिथोरा, सराई पाली, बसना. अब इसके बाद क्या कर ले ना? इस line में आएंगे ना, तो आपको कौन-कौन सा तह तहसील मिलेगा, तो एक मिलेगा जिले का मुख्याल है, जो की क्या है? महा समुन्द. महा समुन्द के बाद नीचे आओगे, आपको मिलेगा अगला तहसील जिसका नाम है बाग बहारा. फाइनली मिलेगा क्या? कोमा खान. समझ में आया? पिथाओरा, उसके बाद क्या है? बसना सराईपाली, फिर महा समुन्द है, बाग बहारा है, फिर है कोमा खान. तो मैंने क्या कहा? मैंने कहा कि 6 तहसील बताऊंगा, तो 6 तहसील हो गए. अच्छा, ये ना, आज कैसे कैसे हो रहा है इंडिया-पाकिस्तान मै मैच में ये बसना ये है और बसना के बाद सराईपाली है, कैसे मैं भी उठपुटांग कर दे रहा हूँ. सराईपाली, ठीक है? तो पिथाओरा है, बसना है, सराईपाली है. इंडिया-पाकिस्तान के मैच के दिन में दबाव मेरे उपर आ गया है. तो महा समुन्द, बाग बहारा, कोमा खान. हो गया छेटो तहसील? अच्छा. अब तहसील के अगर बात करोगे ना, तो छेटो हो गये. अब आजाए किस पे? विकास खंड या ब्लॉक पे, तो विकास खंड या ब्लॉक पाँच है. तो ध्यान रखना, पिथाओरा विकास खंड है, बसना है, सराई पाली है, महा समुंद है, बाग बहारा है, कोमा खान, विकास खंड या ब्लॉक नहीं है. तो ध्यान रखना, कितने तहसील हो गए, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच है, विकास खंड कहो गए, पाँच, कोमा खान नहीं है. अगला पॉइंट, जिले का हेड़क्वार्टर् ही रहा है, महा समुंद क्या है, जिले का, मुख्याले है, हेड़क्वार्टर्स है, ठीक है, अच्छा, अब इसके बाद, नाशनल हाईवे की बात करूँ, तो आपको ध्यान होगा, पिछले कुछ दिनों से, मैं आप लोगों को, नाशनल हाईवे नंबर, 53 बता रहा हूँ, अब यह जो 35 नंबर है, मैंने आपको बताया था, कि गुजरात के यह हजीरा से निकलता है, और यह उडिसा के कहां तक जाता है, पारादीप तक, लिख भी देता हूँ, और यह 36 गण में आएगा कहां, राजनात गाउं, फिर दुर्ग, के बाद, राइपुर, और फिर आर फिर यहां से ध्यान रखना यह जाएगा कहां, पिथावरा, पिथावरा अगबाद, बसना, बसना अगबाद, सरैपाली, पिथावरा बसना, सरैपाली, 36 गण से बाहर, NH 53, अच्छा, बेसिकली, 36 गण में इसकी लंबाई कितने किलोमीटर है, 322, 322, अब इसकी दो ब्रां ब्रांच निकलती है, जो की सारंगड होते हुए जाके राइगड के पास NH 49 में खतम होती है, नाम है इसका नाशनल हाईवे नंबर 153, छत्तित गण में लंबाई है, इसकी 86.8 किलोमेटर्स, ठीक है, दूसरी इसकी जो ब्रांच है, वो निकलती है घोडारी से, और घोडार से निकल के यह आती है कहां, महासमून बाग बहारा और कोमा खान होते हुए उडिसा के खरियार तक जाती है, छत्तित गण में लंबाई है 65.6 किलोमेटर्स, और इस नाशनल हाईवे का नाम है NH 353, तो मैंने क्या बताया, सबसे पहले नाशनल हाईवे नंबर 53, हजीरा से न 322, और यही 53 आच्चुली आरंग के बाद एंटर करती है, महासमून जिले में पिथोरा बसना सराईपाली होते हुए निकल जाती है, जैसे ही यह एंटर करे, घोडारी से इसकी एक ब्रांच निकलती है, जो खरियार तक जाती है, महासमून बाग बहारा कोमा खान होते नाम है नाशल हाईवे 353, और जब यह 53 आगे सराईपाली पहुँचे, तो सराईपाली से सारंगड होते हुए जाके राएगड के पास NH49 में खतम हो, वो है NH153, चत्तजगड में लंबाई है, 86.8 km, ठीक है, मेंस में NH153 को पूछा है, 30 वर्ट्स में, ठीक है, अब यह राईवेक बनाया जाए, पिथाओरा, बसना, सराईपाली, चत्तजगड से बाहार, NH53, फर हमने क्या देखा, जैसे ही एंटर करें, वहाँ से ब्रांच निकल के महासमून, बाग बाहारा, कोमा खान होते हुए, उडिसा, NH353, आच्छा, इसके बाद, सराईपाली से सारंगड होते हुए, राईगड के पास तक जाएगी, NH150, तो यह तीन ठो क्या हो गया जी, यहाँ का, नाशनल हाईवे, ठीक है, तो नाशनल हाईवे भी देख लिए, तैसील देख लिए, ब्लॉग देख लिए, हेटपॉर्टर्स देख लिए Finally हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोग इस जिले में देख लेते हैं, क्या, विधान सभा, तो इस जिले में चार विधान सभा दिखेंगे, एक है क्या, सराईपाली, फिर अगला कौन सा विधान सभा है, तो अगला है बसना, फिर है महा, समुन, फिर है खलारी, तो विधान रवार चार हैं क्या क्या है सराई पाली बसना महा समूद। और खल लारी कीख है कि नहीं हैं अध्या पूछ रहे हैं तीन विकेट हो गया क्या यार सहीं बताओ तुम लोगी स्कोर में कौन कमेंट किया है तीन विकेट जल्दी बताओ तीन विकेट गिरेक नहीं गिरा है जल्दी दिखाओ मेरे को अरपन नहीं स्वरी अपढणा अपढणा कमेंट करी है किता सर बसना पहले होगा लास में सरही पाली आजाए हो हो ठीक सहीं एकदम बाद में सहीं कर दिया था यार भारत पाकिस्तान बाच का दबाव आ गया था मेरे उपर ठीक है बताओ जल्दी बताओ तीन विकेट हुआ है की नहीं हुआ है जी क्या है यार तुम लोग भी मैं एकदम पढ़ा रहूं तीन विकेट किये हब बढ़ाक में पढ़ाना छोड़के किरिकेट देखने लग गया दो हुआ है अरे यार पूरा मजा किरिकिरा कर दिया यार चलो दो विकेट को चार विकेट कराना है कैसे चार्थ विधान सभा यार बसना सरई पाली महा समुद और खलारी तो चार्थ विधान सभा है तो चार्थ विकेट होना चाहिए दोटोस नहीं काम चलेगा समझ में आया एक नहीं आया है चलो तो पहला पॉइंट क्या हो गया अपना प्रशासन खतम अड्मिनिस्टेशन खतम छेट तैसील है पास्ट पे क्या है भई तो सबसे पहले पॉइंट डाल देता हूं हिस्ट्री ध्यान रखिएगा सबसे पहले हिस्ट्री में डिस्ट्रिक का फॉर्मेशन जिले का गठन तो जिले का गठन हुआ वर्ष था 1998-1998 अगला इसका पेरेंट डिस्ट्रिक्ट मात्र जिला क्या था रायपूर तो 1998 में रायपूर के उत्तर पूर्वी भाग नौर्थ इस्टन पोर्शन को काट कर महा समुन को एक जिला बनाया गया था समझ में आया की नहीं आया अब ध्यान रखना यहाँ पर एक पूरा विक स्थल है इंग्रिश्च में बोलोगे तो आर्केलोजिकल साइट नाम है क्या सिर्पुर सिर्पुर सबसे पहले महानदी के तट पर है महानदी के बैंक्स पर है ठीक है सिर्पुर को एच्छत्तिदगड के तिहास में बहुत बार पढ़ोगे आप लोग इसके प्राचीन नामों में से एक नाम है चित्रांगदपुर ठीक है क्यों चित्रांगदपुर तो असल में ये राजा भब्रु वाहन की राजधानी थी और भब्रु वाहन जो है ना ये बेसिकली पुत्र थे किनके अरजुन और चित्रांगदपुर तो अरजुन और चित्रांगदप के बेटे भब्रु वाहन तो अपनी माता के नाम से इस नगर का नाम रखा चित्रांगदपुर तो सिर्पुर महानदी के तट पर प्राचीन नाम था चित्रांगदपुर राजा भब्रु वाहन की राजधानी थी चत्रगड में जब महा भारत काल पढ़ोगे तो इनके बारे में पढ़नेक मिलता है हमको ठीक है और भब्रु वाहन अर्जुन और चित्रांगदा की क्या थे पुत्र थे ये क्या बटन दब गया इसको हटा देंदो अच्छा अब अगर बात करोगे आगे तो क्या-क्या देखना है सबसे पहले यहाँ पर हमको मिलेंगे बौधविहार इग्लिश वाले जब लिखो गया न तो भी बौधविहार लिख सकते हो बौधविहार क्या होते है तो बौधविहार एक्चुली एक ऐसा स्थान है जहाँ पर बौध भिक्षू रहें उसी कहते हैं क्या बौध विहार क्लियर है तो यहाँ पर बौध विहार मिलेंगे जब वेंसान के ट्रावलोग के बारे में लिखोगे वेंसान आक्विली छत्तिजगड आये थे सिर्पूर भी आये थे ठीक है तो जब आये तो उन्होंने लिखा है क्या लिखाया पता है कि यह जो सिर्पूर है यहाँ पर लगभग सो बौध विहार थे कितने बौध विहार थेower जिसमें अप्रोक्सिमेटली दसहजार बौध भिक्षू रहते थे सो बौध विहार थे जिसमें से दस हजार बौध भिख्षू रहते थे ऐसा किस ने लिखा है वेन सान ने समझे तो वेन सान लिखते हैं कि सिरपुर में सो बौध विहार थे जहां दस हजार बौध भिख्षू रहते थे अच्छा, यहां परना मुख्य रूप से तीन बॉध्विहार के क्या मिले हैं? अभी तक साक्ष मिले हैं, एक आपका आनंद, प्रभु, पुटिर, विहार, फिर है, तीवर देव, बुध्विहार, फिर है, स्वास्तिक विहार, सुझना आया? तो बौध्विहार, सो थे, दस जार भिक्षू रहते थे, लेकिन तीन के प्रमुकरूप से साक्ष मिले हैं यहां से, आनंद, प्रभु, कुटिर, विहार, तीवर देवुध्विहार और स्वास्तिक विहार, इसके अलावा, यहां से आपक एक शिव मंदिर भी मिला है, कौन सा है, वो है सुरंग टीला का शिव मंदिर, समझ में आया, आप लोग जाओगे ना, तो लेफ्ट साइड में पढ़ता है, चौक के आगे जाओगे ऐसे, सिर्पूर गया होगे कभी ना, तो दो एक ऐसा चौक पढ़ता है, जिसमें से लेफ् मिलेगा पहले, फिर गंधेश्वर मिलेगा, और राइट की तरफ मुड़ोगे, तो आप कहाँ चले जाओगे, तो जो अपना लक्षमन टेम्पल है, ना, लक्षमन मंदिर उधर, तो जैसी उस चौक से आगे निकलोगे, लेफ्ट साइड में सफेद कलर का बना हुआ है, नाम है क्या, गंधेश्वर महादेव मंदिर, अब यह जो गंधेश्वर महादेव मंदिर है, अंदर जाने से तुलसी की गंध आती है, और तुलसी की गंध आने के कारण इसको कहते हैं, गंधेश्वर महादेव मंदिर, फिर यहाँ पर एक मंदिर है कौन सा, लक्षमन यह लाल इटो से बना है, किस से बना है लाल इटो से, made with red bricks, किस ने बनाया, रानी वासटा देवी ने बनाया, इनके पती थे जिनका नाम था, हर्ष गुप्त, तो हर्ष गुप्त की हो जाती है मृत्यू, और अपने पती हर्ष गुप्त की याद मेरानी वास्टा देवी, लक्षवण मंदिर को बनवाना शुरू करती है, बनने इस पहले खुद भी मर जाती है, तो कम्प्लीट कराते हैं इनके बेटे जिनका नाम क्या था, महाशिव गुप्त बालर जुन समझ में आया, तो श्याव धर्म से संबंदित चीज़े भी हैं, लक्षवण मंदिर असल में क्या है, तो भगवान विश्नु का मंदिर है ये, तो वैश्नाव धर्म से भी संबंदित चीज़े यहां मिल रही हैं, इवन जैन धर्म से संबंदित चीज़े भी यहां से प्राप्त हुई हैं, सम यह बिल्कुल यहां पर आपको मिलेगा क्या? सिर्पूर क्या मिलेगा? सिर्पूर एक थोबस नीवेदन है आप लोगों से एक-एक सेक्षन खतम हो तदकाल मेरे की स्कोर बताना अब इतिहास खतम हो गया है इतना ही था चलो मेरेको comment करके score बताओ कितना हो रहा है जी कितना हुआ है score comment करके बताओ comment करके पूछ रहे हैं गंदेशव महादेवे तुलसीक बहुत सारा पौधा है हाँ बहुत सारा खुप सारा है लेकिन पौधा जो है वो बाहर है और जो खुश्बू आती है न वो गर्व ग्री है सांक्टम सांक्टोरम के अंदर से आती है कैसे यार इसकोर नहीं बता पा रहे हो आप लोग उटपुटांग आदमी लोगो कूट रहे हैं त्रासीब दो है क्या अरे यार बस चलो भुगोल देखना टोटका बता रहे हो तुम लोग को अब मैं छत्र लोग यह जो महासमून डिस्ट्रिक्ट है ना इसका भुगोल जोग्रिफी चालू कर रहा हूँ जोग्रिफी खतम होने पहले बाबा राजम आउट है कोन आउट होगा बाबा राजम देख ले ना चंठान की बात करते हैं तो यहाँ पर चंठान या रॉक जो अपने एक मिले गा ना वह कौण सा मिले गा धारवाड्ड कि इसमें से जो खनीज मिलेगा मीले 6 डूल Bu एक और तो चंठान के धारवार है खनीज मीन्रल लोह यस्ख आयन ओर है नहाँ से मिलेगा तो ये भंडारण है रिजर्व है तो चक्तान धारवाड कलीज लॉयस्क भंडारण सरगुन भाठा ठीक है भई अब इसके बाद किस पर आते हैं परवत, हिल तो ध्यान रखना ये जो 323 नमबर नाशल हाईवे हैं इसी हाईवे में महा समुन्द और बाग बाहराग बीच में एक जगा है खलारी और वहींच पे आपको मिलेगा क्या तो मिलेगा एक परवत जिसका नाम है हाथी हतनी तो एच लेग दिया हूँ कौनसा परवत? हाथी हतनी ठीक है? अच्छा अब इसके बाद पिथारा है ना पिथारा के अल्मोस्ट कहलो साउथीस्ट की तरफ आपको एक परवत मिलेगा जिसका नाम है गौरागड कौनसा परवत है? गौरागड और सराई पाली के दक्छिन की तरफ आपको दोठ़ परवत मिलेगा एक का नाम शिशुपाल दूसरे का नाम रदन तो कित्ता परवत? चार एक का हाथी हतनी खलारी में महासोन बाग भारक बीच में पिथारा के साउथीस्ट दक्छिन पूर्व में गौरागड और सराई पालीक दक्छिन की तरफ क्या क्या है? एक आपका शिशुपाल दूसरा रदन शिशुपाल की जो उंची चोटी है हाईस पीक इसका नाम है धारी डोंगर और हाइट है 899 मीटर ठीक है कि नहीं है? क्लियर हो गया है यहां तक तो चार्ट हो परवत है अच्छा नदियों की बात करोगे तो ध्यान देना पहले राइपूर गरिया बन और फिर आगे चलके राइपूर महा समुन बॉर्डर पर फ्लो होती है कौनसी? तो महा नदी समझे माया? कौनसी नदी है? महा नदी महा नदी की एक सहायक मिलेगी आपको इस नदी का नाम क्या है? नाम है कोडार क्या नाम है जी नदी का? कोडार फिर आगे ध्यान देना उडिसा में जो सुना बेडा पठार है वहां से निकलती है फिर क्या करती है? ये ये आक्चुली ना बॉर्डर बनाती है नाम इसका जोग है बॉर्डर बना है उडिसा और चत्तजगड जोग नदी आक्चुली ना गौरागड के बगल से फ्लो हो जाती है तो काफी जग़ा पे आप देखोगे न तो लिखा होगा गौरागड इसका उद्गम है ओरेजिन जो की सही नहीं है समझ में आया? तो गौरागड के बगल से फ्लो होती है आती कहां से है? तो सुना बेडा यह पठार का नाम है कहां पर है? उडिसा सुना बेडा प्लाटू यहां से आई बॉर्डर बनाई किसका किसका बॉर्डर बनाई है? उडिसा और महासमुझिला चत्तुजगड और फिर निकल गई उपर इसके बाद यह रदन है रदन से निकल कर उपर की तरफ जाएगी कौन सी नदी है? लाट तो क्या-क्या है? एक महानदी महानदी की सहायत कोडार नेक्स अगर आप ध्यान से देखोगे सुना बेडास निकलने वाली जोक और इसके बाद फाइनली रदन से निकलने वाली कौन सी नदी है? लाट ठीक है? अच्छा अब अगर बात करोगे किसकी नदी की उपर जल प्रपात वाटर फॉल्स तो ध्यान रखना एक ना सिर्पूर के पास धसकुड करके जल प्रपात है यह स्थानी सरीता पर है लोकल स्ट्रीम पर क्याना में वाटर फॉल्स का धसकुड इसके अलावा और कौन-कौन से वाटर फॉल्स है तो एक है देवधारा अब यह जो देवधारा है यह कौन सी नदी के उपर है बलम देग ठीक है? कहोगे इसको मैप पर क्यों नहीं दिखा रहा हूँ गूगल में सर्च करोगे गरिया बंजिलम दिखाने लगता है इसको तो देवधारा बहुत जगा पर इसको साथ देवधारा बोल देते हैं कन्फ्यूज हो जाओगे क्यों? क्योंकि दंते वड़ा में साथ धारा जलप्रपात है इसलिए तो इसको हमेशा क्या बोलोगे? देवधारा जलप्रपात देवधारा बलम देई नदी के उपर है बलम देई भी महानदी की साहयक बनती है इसके अलावा एक जलप्रपात है जिसका नाम है क्या केशवा तो वाटरफॉल कौन कौन से दसकुड फिर देवधारा बलमदेई नदी पर और उसके बाद केशवा ठीक है तो यह वाटरफॉल हुए अच्छा नदी के उपर अगर परियोजना प्रोजेक की बात करोगे तो कोडार है इसके उपर कौन सा डैम है तो डैम का भी नाम क्या है कोडार बांध कोडार डैम और इसका नाम करण किया गया है शहीद वीर नारायन सिंग जी के उपर तो यह वीर नारायन सिंग परियोजना कह सकते है इसको ठीक है शहीद वीर नारायन सिंग परियोजना फिर जोंक नदी के उपर कौन सी परियोजन जोंक, तो ध्यान रखना, जोंक के उपर दो परियोजना है, एक का नाम है जोंक, दूसरे का जोंक डाइवर्शन, तो जोंक परियोजना महा समुन में है, जोंक डाइवर्शन जो है वो बलोदा बजार में है, तो कोडार देखे, और क्या देखे, जोंक, इसके अलावा बाग बाहरा जो है न, आप आज आओ लगबग इसके दक्षिन पश्शीम की तरफ तो आपको एक और डैम मिलेगा, केश्वा नाम है डैम का, और ये जो केश्वा बांध है, ये बेसिकली केश्वा नाला के उपर है, कौन से नाला के उपर, केश्वा नाला, तो परियोजना क्या-क आद क्या देखते थे, तो याद होगा आपको, हम लोग, ये जोगरफी चल रहा है, इंडस्ट्रियल एरिया, और द्योगिक शेत्र, तो इंडस्ट्रियल एरिया, यहाँ पर एक फेमस है, जिसका नाम है, बिरकोनी, क्या है इंडस्ट्रियल एरिया, बिरकोनी, ठीक है, अब इसके बाद next आप लोग ध्यान देना, next यहाँ पर एक wild life sanctuary है, नाम क्या है इसका, तो नाम है बार नवा पारा, बार नवा पारा wild life sanctuary, 1976 में यह बना, शेत्र फल 245 square kilometers, किस जानवर के लिए famous है, सांप, ठीक है कि नहीं है, किस के लिए famous है, स्नेक्स के लिए famous है, सांप के लिए famous है, clear है, तो अद्योगिक शेत्र बिरकोनी, wild life sanctuary, बार नवा पारा, बार नवा पारा को पहले इस बता दूँ, अगर PSC का कोई paper दोग तो answer बलाउदा बजार लेता है, समझ में आयक नहीं आया, तो बार नवा पारा, महा समून, ऐस पर PSC, ऐस पर व्यापम क्या लोगे, बलाउदा बजार, शेत्र फल 245 square kilometers, कब बना 1976, कौन से जानवर के लिए famous है, सांप के लिए, तो यहाँ पर खतम हो जाता है, अपना क्या तो geography, finally हम लोग आ जाते हैं किस पे, तो हम लोग आ जाते हैं अपने जन जाती परियतन, tribes and tourism पर, बताओ फटा फट, आउट वाक नहीं हुआ, जल्दी बताओ, आउट वाक नहीं हुआ जी, कमेंट करके बताओ न जी, आउट वाक नहीं हुआ, कैसे लोग हो यार, बाबा र गए, सतक वातक हो गे तो इसे लागत मुला तो, नहीं हुआ, तो आउट होते होते हैं बच वच रहा है कि पीट रहा है भैंकर, बच वच रहा है कि पीट रहा है तरीके से, जल्दी बताओ जल्दी, गए जी अब तो नहीं बाचनती से लागत है, अरे टेंसन मत लो यारे द्याव आउट होगा देखते रहा है तुम लोग, अब नहीं बाचे होगा, अब नहीं बाचे होगा, कावर, अब हमने जंजाती पर रिटन पड़बूल देखर सती, तो यहाँ पर ट्राइब्स की ब सावरा, सावरा जंजाती बहुत फेमस है, यह लोग क्या गरते हैं पता, यह लोग साप पालते हैं, और जहरिये सापों को दिखा दिखा कर लोगों को पैसा कमाते हैं, इस जंजाती में जब विवा होता है, तो लड़की को 21 जहरिला साप किस में दिया जाता है, दहेज में कि तठो 21 हो जहरीला साब और मालो 21 हो जहरीला साब का जुगार नहीं हो पाया तो तब तक के लिए शादिक पोस्पॉन रखते हैं और जैसे ही जुगार हो गया फिर साधी हो जाते है समझ में आया तो ऐसाड़ा एक का स्थिती है भईया सामरा जन जाती ऐसी दो-चार धन समरा लोग को पाकिस्तान में छोड़ देना चीए सब को साब चाबेगा भारी मज़ा आएगा ठीक है कि नहीं है आज के मैद बहुत मैदार होगा पाकिस्तान को हराना है वाँ हराबो ना उम टेंसन के का बात दो-चार धन सामरा मलत छोड़ देगो ओखर बात देखो परियतन टूरिजम चलो फटाक से खतम कर देता हूँ ताकि जाक तुम लोग मैज देखो सबसे पहले परियतन में एक ठोक्या है मैंने बताया था ना हाती अतनी परवत कहाँ पर एक खलारी तो यह जगा है खलारी खलारीन क्या है भईया बहुत फेमस खलारी देवी मंदिर फिर आगे जाओगे बाग बाहरा के थोड़े से दख्षिंड की तरह आजाना आपको क्या मिल जाएगा घुंचा पाली और घुंचा पाली जो है ना यहाँ पर फेमस कौन सा मंदिर है तो चंडी माता मंदिर यह वही मंदिर है जहाँ पर भालू आता है क्या खाने के लिए परसाद और लोग उसको क्या पिला देते हैं फ्रूटी समुसा अच्छा नहीं है नहीं करना चाहिए समझ में आया उनका जो digestive system है high amount of sugar को fried food को digest करने के लिए नहीं बना है raw food के लिए बना है तब क्लीप हो सकती है तब यद्खराब हो सकता है मृत्य हो सकती है बालू की ठीक अच्छा खलारीच के बगल में और एक ठो जगा है जिसका नाम क्या है भीम खोज अब यह जो भीम खोज है basic story ऐसी है कि यहाँ बड़ा बड़ा पदचिन मिला है तो यह कहते हैं कि यह असल में किसका है तो भीम के पदचिन है footprint से भीम के किसके footprint से पदचिन है भीम के ठीक है इसके अलावा अगर कभी महाभारत पढ़े हो तो आपको house of lacquer लाक्षागरी की घटना के बारे में पता चलाओगा जिसमें कौरव पांडवो को जला कर मारना चाहते थे तो ऐसा कहते हैं कि वो घटना यहीं की थी यहीं पर उन्होंने क्या किया था खहलाक्षागरी को बनाया था और पांडवो को जला कर मारने की साजिस थी हाला कि ओसाजिस पूरी नहीं हो पाई थी थेक है कि नहीं है तो ध्यान रखना परयाटन में यहाँ पर क्या है खलारी खलारी मातक मंदिर है इसके अलावा यहाँ पर एक बहुत फिमस नारायन मंदिर भी है अब कल्चुरियों के बारे पढ़ोगे तो पता चलेगा देवपाल मोची बनवाया था नारायन मंदिर ठीक है इसके अलावा घुंचा पाली चंडी माताक मंदिर है और भीम खोष तो भीम के पदचिन मिले है और कौनसी घटना लाक्षा ग्रीह वाली घटना ठीक है चलो इतना ही था फाइनली कुछ प्रश्न है देख लो खदम करते हैं उसके बाद पहला क्वेशन क्या है महासंवन जिले में स्थित कॉंसे स्थल से सभी धर्म बध जैन हिंदू के सक्ष प्राप्थ हुए है खलारी सिरपुर तुम गाओ वास बाहरा बताओ कमेंट करके बतादो फिरस्ट कॉश्यन का अंशर क्या है फिरस्कॉश्यन का अंशर सावरा की किस्थन साप्रा धीलेल पढ़ी तीसे लागा था हो हो एक नंबर कोबरा छोड़ेंगे तब काम का है तो लेन कोबरा छोड़ दो पन का दिक्का थे कोबरा कवेद कोबरा और कोबरा कवेद कोबरा दूनोल छोड़ दो का दिक्का थे हमला बताओ जल्दी बताओ फ़र्स का क्या है सिर्पुर है भी ठीक बात चलो सेकंड कोश्चन में आजाओ महा समुझले में कौन सा अध्योगिक शेत्र है बिरकोनी, स्यामतरी, महंदी, बेल्टुकरी बताओ जल्दी बताओ जलदी सेकंड का बताओ फटाक से कैसे लोग हो यार सेकंड का अंसर नहीं बता रहे हैं मिरको बिरकोनी, चलो ठीक है बहुत बढ़िया तो आधा घंटा आज मुझे जहलने के लिए आप सभी कने कने धन्यवाद है मिरको पता है कि इंडिया पाकिस्तान मैच के बाद भी आप लोग है, बहुत बड़ी बात है मिरे लिए चलो ठीक, बाई बाई टेक केर, इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं ततकाल आउट कराओ बाबारा जमलत, ततकाल ठीक है, चलो मिलते हैं आप सभी से काबर ले तसरे टेंसन अरे काबर ले तसरे टेंसन जब आप स्वर बन केते घर पे धमार ये कैसे होगा से बाई बाई